किया है। आपको बता दें, भारत समाचार की खबर का बड़ा असर हुआ है। श्रीकांत शर्मा ने ट्वीट किया, DHFL मामले में श्रीकांत शर्मा ने अब संज्ञान लिया है। ऊर्जा मंत्री श्रीकांत शर्मा ने ट्वीट करके कहा है, भविष्य निधि के निवेश का ये पूरा मामला बेहद गंभीर है, जो भी दोषी होगा कड़ी कार्रवाई करेंगे। ये श्रीकांत शर्मा की तरफ से कहा गया है। Twitter पर ट्वीट किया है, यूपीपीसीएल मेरे परिवार के सदस्य जैसा, ये भी कहा श्रीकांत शर्मा ने, किसी का भी अहित नहीं होने देंगे हम। भारत समाचार की खबर का बड़ा असर हुआ है। DHFL पर पैसे लगाने के बाद ये पूरा मामला देखिए संज्ञान में आया और अब इसको लेकर श्रीकांत शर्मा भी ट्वीट कर रहे हैं, कह रहे हैं जो भी दोषी होगा उस पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी, किसी का भी अहित नहीं होने देंगे और यूपीपीसीएल मेरे परिवार के सदस्य जैसा है, ये भी श्रीकांत शर्मा ने कहा है। ये श्रीकांत शर्मा का हम आपको अभी ट्वीट भी दिखा रहे हैं जिसमें उन्होंने अपनी बात सामने रखी और साफ तौर पर कह दिया है जो भी दोषी होगा उसको सजा दी जाएगी, उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। तो भारत समाचार की खबर का बड़ा असर हुआ और देखिए उसके बाद श्रीकांत शर्मा भी हरकत में उन्होंने भी इस पूरे मामले का संज्ञान लिया, कहा कर्मचारियों के भविष्य निधि का जो फैसला है उसको लेकर हम जांच करेंगे, मामला बेहद गंभीर है और इस पूरे मामले में हम आगे की कार्रवाई करेंगे। हमारे साथ अभिषेक पांडे हमारे सहयोगी सीधे जुड़ चुके हैं ज्यादा जानकारी के लिए। अभिषेक, देखिए बड़ा घोटाला है और जो कर्मचारी है bijli wibhag के, उनके भविष्य निधि के फैसले के साथ खिलवाड़ कर दिया गया है।
बिल्कुल, न्यू पेंशन स्कीम के तहत जो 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 कर्मचारी हैं उनके जीपीएफ को सरकार अलग अलग जगहों पर इन्वेस्ट करती है, लेकिन जो ये इन्वेस्टमेंट हुआ जिसमें तकरीबन 1600 करोड़ रुपया जो पावर कॉरपोरेशन के जो एम्प्लॉयज हैं उनका इन्वेस्ट कर दिया गया DHFL जैसी संस्था में, ऐसी कंपनी में, जिसको बताया जा रहा है कि उसके लिंक्स ऐसी ऐसी जगहों पे थे जिनको इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ढूंढ रही है।
हाँ। जी। हाँ। हाँ। हम्म। हम्म।
और इसीलिए हालात ये हो गए हैं कि माना जा रहा है कि DHFL में जो पावर कॉरपोरेशन का पैसा इन्वेस्ट किया गया कर्मचारियों का, वो फंस गया है।
हम्म। हम्म। जी।
इस पर राजनीति शुरू हुई है और अब से थोड़ी देर पहले सरकार की तरफ से बयान आया है कि जो भी दोषी होगा पावर कॉरपोरेशन में ऐसे ऐसे फैसले लेने के लिए कि कर्मचारियों का पैसा ऐसी कंपनी में लगाया गया जो डिफॉल्टर है, जो खुद ऐसे मामलों में फंसी हुई है जिसमें इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट नजर बनाए हुए है, तो जाहिर तौर पर सरकार की तरफ से ऑफिशियल ये पहला ठोस कॉन्क्रीट रिएक्शन आया है कि सरकार एक्शन लेगी इस पर।
हम्म। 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 जी। बिल्कुल अभिषेक, देखिए श्रीकांत शर्मा ने तो कह दिया कि यूपीपीसीएल मेरे परिवार के सदस्य जैसा है, जो भी दोषी होगा उसको कड़ी सजा दी जाएगी। महाप्रबंधक प्रबंधक को देखिए निलंबित भी किया जा चुका है। अब आगे किस तरह से कार्रवाई हो रही है इस पूरे मसले पर?
देखिए, उसमें सरकार की तरफ से जो एग्रीमेंट किया गया था 2016 में DHFL के साथ, उम्मीद यही होगी, जो कोशिश होगी कि उस एग्रीमेंट को रद्द किया जाए और वापस पैसा DHFL से लाया जाए।
हाँ। जी। हम्म। हम्म।
लेकिन बड़ी बात यह है कि इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट, क्योंकि DHFL के चेयरमैन और उनके जो तमाम बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं उनसे पूछताछ कर रही है, उसके खाते सीज किए जा चुके हैं।
हम्म।
तो ऐसे में फिलहाल कम से कम ये 1600 करोड़ रुपया जो पावर कॉरपोरेशन का वहां पर जीपीएफ का पैसा इन्वेस्ट है, उसको आने में थोड़ा समय लग सकता है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल अभिषेक, देखिए समय लगेगा, लेकिन जो कर्मचारी वो इससे बेहद परेशान हो चुके हैं और उनकी सरकार से भी मांग है कि उनका जो पैसा है, जो भविष्य निधि का फैसला था, उसको वापस लाया जाए। हमारे साथ अभिषेक अवधेश वर्मा भी जुड़ गए, उनसे भी हम सीधे अब बातचीत करेंगे, अवधेश जी से भी। देखिए बड़ा घोटाला है अवधेश जी ये। अब इस पर जो कर्मचारी हैं वो ये प्रश्न पूछ रहे हैं कि अब कब तक हमारा पैसा लाया जाएगा। आप लोग को भी काफी परेशानी हो रही होगी इससे।
देखिए, जहां तक सवाल है, जहां तक सवाल है, पूरा मामला बहुत ही बड़ा अनियमितता का है।
जी।
अभी हम लोग इसका अभी एक डेलीगेशन अभी माननीय ऊर्जा मंत्री से मिलने हम लोग इस पूरे मामले पर जा रहे हैं और हम लोग ये मांग है कि ये बहुत बड़ा घोटाला है, इसकी सीबीआई जांच कराई जानी चाहिए, क्योंकि ये जिस प्रकार से एक संगठित तरीके से 2016 से एक शुरू होकर और 2018 तक 2000 लगभग 2600 करोड़ रुपया इस कंपनी के पास पहुंच गया और अभी भी वर्तमान में लगभग 1600 करोड़ रुपया कंपनी के पास फंसा हुआ है।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
और आने वाले समय में जो परिस्थितियां दिख रही उससे पूरी तरीके से सिद्ध हो रहा है कि कर्मचारियों की जो भविष्य निधि का पैसा है, जो उनकी गाड़ी कमाई का पैसा है, वो बहुत, उस पर बहुत संकट आ गया है, जिससे पूरे प्रदेश के कार्मिकों में काफी रोष व्याप्त है।
हम्म। हम्म।
और इसी सबको लेकर अभी हम लोग जल्द ही अभी बीस मिनट के अंदर ही हम लोग माननीय ऊर्जा मंत्री के सामने पूरे मामले को लेकर जा रहे हैं कि महोदय मामला बहुत गंभीर है और uttar pradesh सरकार इसकी सीबीआई जांच कराए।
हम्म। हाँ। जी। जी अवधेश, देखिए आपको ये भी बता दें कि भारत समाचार की खबर का असर भी हो गया। हमने इस पूरी खबर को सुबह दिखाया प्रमुखता के साथ और अब श्रीकांत शर्मा ने बयान दे दिया कि वो हर एक समस्या का समाधान करेंगे, जो पैसा फंसा हुआ उसको वापस लाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया अवधेश वर्मा जी आपका इन तमाम जानकारियों के लिए और हमारे साथ जुड़ने के लिए भी। तो बिजली कर्मचारियों का पैसा DHFL लगाने पर सरकार अब सख्त हो गई है। दरअसल बिजली कर्मचारियों के भविष्य निधि का पैसा DHFL जैसी डिफॉल्टर कंपनी पर इन्वेस्ट कर दिया गया। क्यों इन्वेस्ट किया गया, ये सबसे बड़ा प्रश्न है। रकम भी 1600 करोड़ रुपए है जो अब फंसती नजर आ रही है। इधर सरकार ने कार्रवाई करते हुए पावर सेक्टर एम्प्लॉयज ट्रस्ट के महाप्रबंधक पीके गुप्ता को निलंबित भी कर दिया है और विजिलेंस जांच के आदेश दिए गए हैं। सरकार ने पूरे मामले में संज्ञान लिया है। तो सबसे बड़ा फ्रॉड देखिए, अब इससे जो bijli wibhag के कर्मचारी हैं वो काफी आहत है। उनका कहना है कि उनका पैसा जो भविष्य में उनके काम आएगा उसको इस तरह से फंसाना कैसे।